सद्गुरु, मैंने mystic म्यूजिंग्स किताब में पढ़ा है कि ध्यान लिंग प्राण प्रतिष्ठा के समय आपने ताली बजाई और लिंग में एक दरार हो गई थी। क्या आप उसके महत्व को समझा सकते हैं? क्या ये ध्वनि की वजह से था या फिर कुछ और?
आप चाहते हैं मैं अभी बजाऊं? तो ये ध्वनि की वजह से नहीं था। पंडित जी जिस ध्वनि की शक्ति की बात कर रहे थे, उसे आधुनिक विज्ञान में हम अनुनाद के रूप में समझाने की कोशिश करते हैं। अगर श्रुति परफेक्ट हो दो तारों में, तो वो स्वाभाविक रूप से टूट जाएँगे। जो पंडित जी कह रहे थे, पुल का टूटना हर स्कूली किताब में एक आदर्श उदाहरण है कि दो सैनिक चल रहे हैं और वो पुल जो कई टन वजन ले सकता है वो ढह जाता है, बस इसलिए क्योंकि दो आदमी एक ताल में चल रहे हैं। ये इसका एक आदर्श उदाहरण है। तो बस ध्वनि से ही किसी भी चीज में दरार आ सकती है। बस इतना करने से भी, अगर दो लोग बस इतना करें और अगर ये बिल्कुल सही मेल है तो ये बिल्डिंग गिरा सकता है। तो हम संस्थानों में परफेक्ट संगीतकार पैदा नहीं करते,
Okay <laughs>
वो बिल्डिंग गिरा देंगे, क्योंकि पूरी तरह से ताल में होना एक ऐसी ऊर्जा का निर्माण करता है जहाँ एक और एक अब दो नहीं बल्कि एक और एक लाखों बन जाता है।
So, classical music, when two people sing, Jugalbandi is never about two people singing together.
शास्त्रीय संगीत में जब दो लोग गाते हैं, जुगलबंदी कभी भी एक साथ गाने के बारे में नहीं होता। वो हमेशा इस तरह सेट करते हैं क्योंकि जिन संगीतकारों ने ये संगीत रचा उन्हें पता है कि अगर दो संगीतकारों का बिल्कुल परफेक्ट मेल हो जाए तो वो भौतिक ढांचे को नुकसान पहुँचा सकते हैं। लोगों को मुक्ति मिल सकती है, उनका शरीर नष्ट हो सकता है, यह संभव है। आप सृष्टि में ये जो पूरी प्रक्रिया देख रहे हैं वो अनिर्मित से निर्मित की ओर है, अप्रकट से प्रकट होने की ओर। पर एक दूसरी प्रक्रिया भी हो रही है। आज वैज्ञानिकों ने पाया है कि पूरी की पूरी आकाशगंगा खुद में ही ढह जाएगी और शून्य हो जाएगी, एक ब्लैक होल बन जाएगी। ये शून्यता है और शून्यता को ब्रह्मांड की सबसे शक्तिशाली जगह के रूप में पहचाना गया है। आज वो उसे डार्क एनर्जी का नाम दे रहे हैं या जो भी। तो असल में ध्वनि एक खास तरह की ये सृष्टि की ओर पहला कदम है शून्यता से। लेकिन योग उन्हें मिलाने के बारे में है जो सृष्टि है और जो शून्यता है। योग शब्द का मतलब है मिलन, उन्हें मिलना जो सृष्टि है, और सृष्टि मतलब एक सीमित रूप, चाहे वो ग्रह हो या फिर सौर मंडल या फिर आकाशगंगा, पर फिर भी ये एक सीमित रूप है।
हमारी समझ में यह विशाल हो सकता है। हम सोच सकते हैं कि ब्रह्मांड असीमित है। यह हमारी समझ है। एक चींटी सोच सकती है कि आप असीमित हैं।
Our perspective, what is size of who
आकार की हमारी समझ, हमारे खुद के आकार की वजह से, उस आधार से हम किसी चीज़ को बड़ा या छोटा देखते हैं। असल में कोई भी रूप एक सीमित जगह है।
actually any
तो योग मतलब मिलाना, जो सीमित है उसे असीमित से मिलाना।
so unite
तो जिसका आकार है उसे निराकार बनाना, लेकिन साथ ही हम अपने आकार को नहीं खोना चाहते, बल्कि हम सीमित को असीमित से मिलाना चाहते हैं। योग मतलब एक दूसरा शब्द है योग, यानी जोड़ना। तो हम सीमित को असीमित से जोड़ना या मिलाना चाहते हैं।
unlimited. We want to
हम उन्हें इस तरह मिलाना चाहते हैं कि हमें दोनों का अनुभव हो, इसीलिए हम आपको शांभवी सिखा रहे हैं।
of both
यानी कि ये एक मिलाप की तरह है, जहाँ सृजन और शून्य आपके भीतर एक ही समय पर घटित हो रहे हैं।
It's a twilight
सृष्टि की प्रक्रिया अप्रकट से प्रकट की ओर बढ़ना है, लेकिन एक दूसरा आयाम जो और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो है प्रकट से अप्रकट की ओर जाना। तो ये एक ऐसी संस्कृति है जिसने उस प्रक्रिया के महत्व को पहचाना और उसे अस्तित्व की सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया के रूप में समझा।
which recognized
इसीलिए तो हम संहारक को महादेव कहते हैं। संहारक मतलब वो प्रकट को अप्रकट की ओर ले जा रहे हैं, इसलिए उन्हें सबसे ऊपर रखा गया है, क्योंकि यहाँ हमने इस प्रक्रिया को सबसे महत्वपूर्ण समझा है।
making
अप्रकट को प्रकट करना एक सीमित प्रक्रिया है, लेकिन प्रकट को अप्रकट करना एक असीमित प्रक्रिया है।
making
तो यही वजह है कि शिव संहारक होने के बाद भी महादेव कहलाते हैं। तो लिंग में दरार ध्वनि की वजह से नहीं हुई थी।
I don't even know if it made sound, it made some sound, but it's not the sound, it is a different process.
मुझे नहीं पता कि आवाज थी भी या नहीं, कुछ आवाज रही होगी, पर यह उससे नहीं है, ये एक अलग प्रक्रिया है। क्योंकि अगर कोई ऊर्जा एक ऊँचे स्तर पर होती है तो ध्वनि पैदा होती है। क्या आपने देखा है हवाई जहाज जब लड़ाकू विमान निकलते हैं और वो ध्वनि की सीमा को पार कर जाते हैं, बूम, एक बम की तरह जाता है। बस इतना हुआ कि एक चीज इतनी तेजी से गई कि स्पीड की एक सीमा को जब ये पार कर गई तो अचानक एक धमाकेदार आवाज हुई। कोई विस्फोट नहीं हुआ। देखिए, कोई विस्फोट नहीं हुआ, कोई आग नहीं लगी, लेकिन आवाज हुई। जब विमान ध्वनि की सीमा को पार कर गया तो कोई आग नहीं लगी, कोई धमाका नहीं हुआ, इसके इंजन में कुछ अलग नहीं हो रहा, लेकिन फिर भी आप एक बूम सुनते हैं क्योंकि एक ऊर्जा पैदा हुई है। तो ऊर्जा ध्वनि का आधार है।
ध्वनि ऊर्जा का आधार नहीं है, यह ऊर्जा है जो ध्वनि का आधार है। क्योंकि इस शरीर में ऊर्जा है, इसलिए मैं आवाज़ निकाल पा रहा हूँ, है ना? लेकिन साथ ही एक दूसरे स्तर पर ध्वनि भी ऊर्जा का आधार है। ध्वनि की वजह से ही ऊर्जा आई है। जब कोई ध्वनि नहीं होती तो ऊर्जा होती लेकिन प्रकट नहीं होती, बस वहाँ होती है। तो आज आधुनिक न्यूक्लियर विज्ञान इसे एक खास तरीके से समझा रहा है कि आप वर्चुअल प्रोटॉन और वर्चुअल न्यूट्रॉन बनते देख सकते हैं। अगर बस बाहर भी आप ऊर्जा दे दें, इस चेंबर से जुड़ा हुआ नहीं, अगर आप चारों ओर भी थोड़ी ऊर्जा घुमा दें तो आप देखेंगे वर्चुअल प्रोटॉन बनने शुरू हो गए, यानी कि सृष्टि पूर्ण शून्यता में घटित हो रही है। तो उस शून्यता में जिसे हम शिव कहते हैं, सृष्टि का निर्माण शुरू हुआ, ऊर्जा का पहला खेल। तो हम इसे शक्ति कहते हैं। ऊर्जा शक्ति है। जैसे ही शक्ति आती है तो सृष्टि का बनना शुरू होता है। सृष्टि का पहला रूप हमेशा ध्वनि होता है। सबसे पहले एक शब्द था, और यह दोनों तरह से है। देखिए, हम हर चीज को तर्क से समझने की कोशिश करते हैं। तर्क हमेशा एक एक कदम करके आगे बढ़ता है। सृष्टि एक एक कदम नहीं बढ़ती। इसे तर्क से लिखने की कोशिश का कोई मतलब नहीं है कि ये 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 ऐसे सृष्टि बनती है। ये एक बेवकूफी भरा तरीका होगा। केवल एक ही तरीका है, अगर आप अंदर डुबकी मार लें, जिसका भी इस्तेमाल करके, चाहे संगीत का करें, ध्वनि का, हथौड़े का, जो आप चाहें इस्तेमाल कीजिए, बस अंदर कूद जाएं तो आप जान लेंगे।